हाई खुड मॉर्निंग सस्यकाल आदाप नमस्काव वनकम जैहिन दोस्तों आज का टॉपिक जानबूच के बना रहा हूं क्योंकि अभी हाल फिलाल में दो तीन पेशिंट मैंने ऐसे देखे जो यंग पेशिंट थे और ब्लेड पेशिर उनको हाई रहता था लेकिन वो दवा रिपे पड़ा हूँ है किसी की डैत हो घही है को लोग बहुत लाइटली लेते हैं हम्त करिये गा आज का टॉपिक क्या है आज का टॉपिक या ऑ shortest की ब्लेड पेशिर को नमबर वन की बिना धुटायों के आप कैसे कले हुन कर सकते हैं कैसे कम कर सकते हैं नमबर वन दूसरा एकदम से BP को अगर आपके पास कोई दवाई नहीं है और आप भर बैटे हुए हो जब तक दवाई का इंतिजाम हो तब तक हम क्या करें ठीक है तो कि quick एकदम से blood pressure को कुछ मिंटों के अंदर हम कम कैसे कर सकते हैं जितना हम कर सकते हैं वो तरकी भी बताऊंगा और natural डंग से BP को control करने के लिए और क्या क्या करना चाहिए वो भी बताऊंगा सबसे पहले ये बता दूँ कि normal blood pressure होता कितना है वैसे हम बोलते हैं 120 by 80 लेकिन एक range होती है तो अगर आपका blood pressure 135 by 85 से उपर है तो हम बोलेंगे ये borderline हाई है लेकिन treatment हम शुरू करते है 140 by 90 से अगर उपर BP चला जाता है उपर का systolic blood pressure बोलते हैं नीचे का diastolic blood pressure बोलते हैं अगर 140 बटा 90 से उपर है तो हम दवा शुरू कर देते हैं और दवा regular खानी चाहिए और blood pressure regular monitor करते रहना चाहिए और बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं होगा कि BP उनको है भी है कभी देखा ही नहीं BP, machine क्या होती BP की पता ही नहीं तो भाई अब time आ गया है अपनी immunity पे ध्यान देने का अपनी body पे ध्यान देने का तो घर में BP instrument सबके होना चाहिए हजार बारा सुमें बड़िया सा BP instrument आ जाता है जाए ले आईए डिजिटल वाला और देखिए ठीक है अब blood pressure अचानक अगर blood pressure high हो जाता है तो natural डंग से तुरंत क्या करें पहले तो यह बताऊँगा फिर इसको खतम करने के लिए जड़ से खतम करने के लिए और हम क्या क्या कर सकते हैं वो भी बताऊँगा अगर blood pressure high हो जाता है सबसे पहला काम करें लेट जाएं आराम करें नमबर वन नमबर टू डीप breathing exercise करें लंबी-लंबी सांस लें रोकें थोड़ी सेकेंड के लिए और फिर छोड़ें तो इसको कहते हैं deep breathing exercise ये करें दूसरा थोड़ी देर meditation कुछ अगर कर सकते हैं कहीं ध्यान लगा सकते हैं रिलेक्स होने के लिए वो करें तीसरा पानी पीजिए का ठीक है पानी पी सकते हैं चोथा आप एक गरम पानी में नहा लें या गरम पानी का शार ले लें या उसमें बैठे रहें 15 मिंट तो गरम पानी से भी आपका BP डाउन हो जाएगा ठीक है तो ये तो हो गया मैंने जो बताया आपको और खाने पिने में क्या ऐसा ले सकते हैं जिससे कि आपका BP थोड़ा कम हो जाए आपके घर में गरीन टी है आप वो पी सकते हैं एक डाक चॉकलेट अगर मिल जाए आप उसको खा सकते हैं या फिर थोड़ा सा टोंड मिल्क पड़ा हो तो वो भी पी सकते हैं पोटेश्यम वाला कोई जूस हो अनार का जूस हो गया चुकंदर का जूस येस बीट रूट जूस होता है वो भी बलड पेशर को कम करता है आप उसको भी पी सकते हैं ठीक है और इसके लावा जो है अनार का जूस मैंने बताया आपको और अंगूर का जूस भी आप पी सकते हैं उसे में भी पोटेश्यम होता है फाइबर होता है तो वो भी blood pressure को कम कर सकता है पानी जरूर पीजिये का ठीक है तो ये तो हो गया कि immediately हम क्या क्या कर सकते हैं बिना दवा के दवा है दवा तो खानी खानी है फिर अगर दवा पड़ी है लेकिन suppose जब तक दवा नहीं है तब तक क्या करें deep breathing exercise गरम पानी में नहाएं और जो मैंने बताया आपको की rest करें और थोड़ा meditation करें और जो खाने पीने का मैंने दो चाचीजे बताईएं ये आप ले सकते हैं और आप क्या ले सकते हैं कि एक tomato juice आप ले सकते हैं घर में बनाके toned milk तो मैंने बता दिया आपको एक गुड़हल की चाय होती है hibiscus तो ये चाय भी BP को down करती है और beetroot इसलिए चुकंदर का juice क्योंकि उसमें nitrates होते हैं nitrates जो हैं बहुत heart के लिए healthy होता है और BP को भी down करता है तो और tomato juice उसमें lycopene होता है जो कि BP को down कर सकता है और toned milk में potassium होता है calcium magnesium सब कुछ होता है तो वो भी BP को down कर सकता है तो यह तो खाने पीने में मैंने बता दिया तो तुरंद अगर BP down करना है तो यह वाली तरकीबे आप अपना सकते हैं अब बताता हूं कि वैसे BP को जड़ से अगर आप खतम करना चाहते हैं या कम करना चाहते बिना दवाईयों के तो क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए नंबर एक डैश डाइट डैश डाइट डैश डाइट डैश डाइट का जो पूरा नाम है वो है डाइट्री Approaches to Stop Hypertension बेसिक फंडा क्या है डैश डाइट का डैश डाइट का डैश डाइट में होता है कि लो सॉल्ट नमक आप कम से कम ले पंदरासों मिलिग्राम तक आप डाइट ले सकते हैं फैट को बोलें टाटा बाई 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 जो भी है प्रोसेस्ट फूड को बोलें टाटा बाई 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 शुगर को बोलें टाटा बाई बाई कम से कम लें ठीक है और हरी सबजियां और fruits और vegetable इसमें vegetarian diet पे जाला जो हो रहा है fruit and vegetable raw vegetable raw foods जरूर खाएं ठीक है तो कुल मिलाके एक dash diet है अगर आप देखना चाहें तो net पे सर्च करके पढ़ भी सकते हैं वैसे मैं बता देता हूं short में कि fruits जो हैं दिन में 4-5 serving fruits की आप ले सकते हैं कि आधा कप fruit का दिन में 3-5 बार आपको लेना चाहिए vegetable भी 4-5 बार आपको आधा कप लेनी चाहिए अनाज भी 6-8 बार आधा कप लेना चाहिए तो इस तरह से आपको में जो है आपको हरी सबजियां अनाज और fruits vegetable पे ही रहना है आपको nut seeds भी हफ़ते में 4-5 बार ले सकते हैं और sugar पांच चम्मच शुगर एक हफ़ते में बस जितना शुगर एक दिन में एक चम्मच से उपर शुगर तो नहीं होनी चाहिए उनको जिनको blood pressure है अब आपको के सब blood pressure में नमक सुनाता शुगर भी ultimately आपका ये सब चीजें बढ़ाएगी process food हो गया या तो जब भी बाहर से खाना वाना लाएं तो उसमें देख लें कि जो भी चीज आप packing वाली लेके आते हैं उसमें नमक कितना है शुगर कितनी है ठीक है और potassium rich diet लें जिसमें potassium होता है वो आले आप जरूर इसमें potassium होता है नाडेल पानी हो गया तो इन सबसे भी आपका blood pressure down होगा potassium blood pressure को कम करता है heart healthy होता है और low fat dairy product लें ब्रोकली ले सकते हैं carrot ले सकते हैं apple ले सकते हैं white egg ले सकते हैं ठीक है और चार पाएं बदाम रोच के भिगो के जरूर खाया करें यह तो diet के बारे में हो गया और आप क्या कर सकते हैं blood pressure को कम करने के लिए मैंने बताया जैसे कि नमक कम करना है आपको smoking अगर आप कर रहे तो smoking बन का दीजेगा दारू बिलकुल कम से कम करिएगा exercise regular करिएगा और de-stress करना बहुत जरूरी आपने आपको थोड़ी दिर के लिए और ऐसे काम मत पकड़ो यारो जो आपके बसके नहीं है जब अदस्ती हम लोग काम के चक्कर में इतने बरबाद हो जाते हैं कि हमारे पर फिस समय नहीं बचता और जितना पैसम कमाते हैं सब डॉक्टर को दे के चले जाते हैं तो आपको यह बात समय नहीं आती कि सबसे उपर हेल्थ को प्राइटी देनी चाहिए बागी कामों को बाद में प्राइटी देनी चाहिए और बीपी रेगुलर चेक करते रहें बहुत सारे लोग बीपी चेक ही नहीं कराते हैं सालों सालों तक बीपी आपकी नीद अच्छी होनी चाहिए, कहते हैं की 7 गंटे की नीद बहुत ज़रूरी है, और नीद का जतना भी हम हार्ट के साथ रिस्ट्वेक्टर देख रहे हैं, तो नीद अलग से रिस्ट्वेक्टर बन चुका है, आपको पता नहीं है, कम नीद का आना, और चाय कॉफी कम से कम लीजेगा डाइट में जितना चाहे काफी कम लेंगे उतना अच्छा है मिनिमम लीजेगा और ग्रीन टी वगर आप दिन में एक या दो बर ले सकते हैं तो यह है कि पानी खूप पीजेगा और घी तेल से तो आप मैंने आपको बताई दिया तो डाइट के बारे मैंने आपको बता दिया कि डाइट क्या है तो कुल मिलाके डाइट हो गया आपका रहनसेन हो गया लाइफस्टाइल हो गया रेगुलर वॉक करिएगा अपना टाइम मेनिमेंट करिएगा तो यह सब चीज़ें करेंगे तो बीपी आपका नेचरल तरीके से भी कंट्रोल हो सकता है कुछ और खाने की चीज़ें जो बीपी को में नॉर्मल करती है जैसे गार्लिक है रोज की थोड़ा सा अगर सुबह उठके एक फांक गार्लिक की ले लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है जैसे कि आपकी calcium rich foods है magnesium rich foods है, वो आप पढ़ लिजेगा किसमें magnesium होता है, किसमें calcium होता है तो उससे भी हो सकता है whey protein से भी देखा गया है, whey protein अगर आप लेते हैं तो वो भी BP को कम करने में मदद करती है, fish oil है वो भी BP को कम करने में मदद करता है चलिए, आज मैं तोड़ा सुस्त लग रहा हूँ न क्या करूं यार चलिए, आज 2 October है तो अहिंसावादी तरीके से हमने आज अपना सारा मैंने बोला था, आज मैं किसी की बुराई नहीं करूंगा कुछ नहीं करूंगा, तो मैंने बहुत अहिंसावादी तरीके से, गानी जी को याद करते वे आज का टॉपिक बनाया है, तैंक यू वेरी मच, और बने रही है मेरे साथ अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना, शुक्रिया जैहिन